बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है pertaining to human rights, concept of human rights. तो इस ज़िमन में आज हम आर्टिकल सेवन और eight of the Constitution of Pakistan 1973 discuss करेंगे। To start with Article seven, Article seven में स्टेट की डेफिनेशन बयान की गई है। स्टेट मीन्स, रियासत का मतलब है वफाकी हुकूमत, federal government, parliament, provincial government यानी सूबाई और सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बली, और इसी तरह लोकल अथॉरिटीज़ या दीगर कोई ऐसी अथॉरिटी मुल्क में जिसको टैक्स इम्पोज करने का, टैक्स लगाने का या सेस शरह वगैरह लगाने का कानूनी इख्तियार हो। और आर्टिकल एट is the वो क्या कहें कि पहला आर्टिकल है चैप्टर वन का, which is of utmost importance, जिसका आउटलाइनर ये है कि laws inconsistent, laws inconsistent with or in derogation of fundamental rights to be void, कि वो कवानीन जो बुनियादी हकूक से मुतसादम होंगे, अदम मुताबिकत में होंगे, खिलाफ होंगे, वो बातिल, void. Void literally means non existent, void तसव्वुर होंगे। इसका सब क्लॉज वन है, कोई कानून या रस्म रिवाज जिसे कानूनी हैसियत या कानूनी ताकत हासिल हो, वो अगर इस चैप्टर में यानी चैप्टर वन में जिसमें फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, हकूक दिए गए हैं बुनियादी, अगर उनसे मुताबिकत नहीं रखता तो वो बातिल तसव्वुर होगा, वॉइड तसव्वुर होगा, नॉन एग्जिस्टेंट तसव्वुर होगा, उस हद तक जिस हद तक वो इनकंसिस्टेंट है। नंबर टू यानी Article eight sub clause two, state कोई ऐसा कानून नहीं बना सकते जो इन दिए गए बुनियादी हकूक, फंडामेंटल राइट्स को वापस ले ले या कम करे, घटाए और इस क्लास टू की खिलाफ वर्जी करके बनाया गया कोई भी कानून इस खिलाफ वर्जी की हद तक वॉइड होगा, बातिल होगा, नॉन एग्जिस्टेंट तसव्वुर होगा। सब क्लास थ्री में ये कहा गया कि आर्टिकल एट सब क्लास थ्री को आर्टिकल एट अप्लाई नहीं करेगा। इसमें कुछ एक्सेप्शंस दिए हैं। Number one, the members of armed forces, न पुलिस या दीगर कोई आर्म्ड फोर्सेस जिनकी ड्यूटी ये हो अमन आमा को बहाल रखना, ताकि वो अहसन तरीके से अपने फ़राइज़ कौन से अमन आमा बहाल रखने वाले को सर अंजाम दे सकें और अपने अंदर डिसिप्लिन को मेंटेन कर सकें। आर्टिकल एट सब क्लास फोर जो आर्टिकल एट सब क्लास थ्री में ए और बी दिए गए, यानी कोई जो कोई लाज पहले शेड्यूल में दिए गए फौरी तौर पर नाफ़िज़ुल अमल होंगे। दीगर लाज से जो पहले शेड्यूल के पार्ट वन में दिए गए हैं और उनमें से अगर कोई कानून वॉइड तसव्वुर नहीं होगा इस बुनियाद पर कि फंडामेंटल राइट्स से मुताबिकत नहीं रखता या मुखालफत में चैप्टर वन के किसी प्रोविज़न से। अब ये बात पैरा नंबर सब क्लास फोर में हो रही है कि पैरा नंबर थ्री बी के बावजूद दो साल के अरसा में पार्लियामेंट मुकन्नना पहले शेड्यूल के पार्ट टू पार्ट टू को इस चैप्टर के यानी चैप्टर वन की कंसिस्टेंट करेगा, इसके मुताबिक बनाएगा, इसकी मुताबिकत में लाया जाएगा उसको। और पार्लियामेंट मुकन्नना करारदाद के ज़रिए इस दो साल की मुद्दत को छः माह तक मजीद भी एक्सटेंड अगर ज़रूरत पड़े तो कर सकती है। सब क्लास फाइव है आर्टिकल एट की। चैप्टर वन के तहत दिए गए फंडामेंटल राइट्स को मुअत्तल नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट आइन खुद वाज़ेह तौर पर इसको एक्सप्रेसली प्रोवाइड करे, यानी बगैर आईनी प्रोविजन के और कोई सूरत ऐसी नहीं है कि पाकिस्तान के शहरियों को दिए गए फंडामेंटल राइट्स को इवन सस्पेंड भी किया जा सके। आपका बहुत शुक्रिया।
आप इन कवानीन को भी देखते जाएं, इन फंडामेंटल राइट्स को भी देखते जाएं और पसमानदा गैर मुहज़्ज़ब ममालिक जहाँ पे रूल ऑफ लॉ नहीं है उनके हालात को भी देखते जाएं तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस मुल्क की आवाम के साथ किस हद तक खिलवाड़ किया जा रहा है। आपका बहुत शुक्रिया। Please keep watching. Thank you very much.